स्टूडेंट्स एक बार फिर से आपका skill wave चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम लोग फिर से workshop calculation and science की क्लास फिफ्थ स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम लोग एरिया से संबंधित पूरे के पूरे MCQ क्वेश्चंस को आज सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, आज एरिया की सेकंड क्लास है, फोर्थ क्लास भी एरिया से रिलेटेड ही हुई थी। अगर आपने नहीं देखा तो स्टूडेंट्स उसको जरूर देख लीजिए, वहाँ पर मैंने और कॉन्सेप्ट बताए थे आपको, ठीक है, जिसका यूज़ इस क्लास में भी होगा। ठीक, बाकी मैं हर क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन तो करता ही हूँ, ऐसा तो होता नहीं कि करता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप वो देखेंगे तो आपको ये क्लास और मज़ेदार समझ में आएगी। ठीक है, तो इसीलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने उसको नहीं देखा है तो फोर्थ क्लास देख लीजिए। ठीक है, चलिए, तो अभी हम लोग फिलहाल जो 250 क्वेश्चन की अपनी क्वेश्चन सीरीज़ की मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जो सीरीज़ चल रही है, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए हम लोग आज फिफ्थ क्लास कर रहे हैं और जो एरिया के बचे हुए क्वेश्चंस हैं उसको हम लोग सॉल्व करने चल रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट पहले की तरह कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया स्टूडेंट्स तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और जो है लाइक करना भी मत भूला करिए अगर आपको ये अच्छा लगता है वीडियोस। ठीक है, तो कुछ कमेंट भी कर दिया करिए, बता दिया करिए कि भाई कैसा लग रहा है सर क्लास, कैसी लग रही है, ये सारी चीज़ें आप लोग बिल्कुल शेयर करिए तो मेरा भी मनोबल बढ़ता है। ठीक है, तो मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी क्लासेस बनाऊंगा पूरी ताकत के साथ। ठीक है, तो अपनी पूरी ताकत लगा देंगे, आप लोग भी लगाइए अपने एग्जाम को पास करने के लिए ढंग से। ठीक है, अच्छे मार्क्स से पास हो जाइए, उसके बाद फिर कॉम्पिटिशन की प्रिपरेशन करिए, वो भी हम लोग अपने चैनल पर करेंगे। पहले आप लोग इसको सेकेंड ईयर अपना क्लियर करिए, ठीक है, ITI की मार्कशीट लीजिए, उसके बाद फिर हम लोग फिर से अपनी कंपटीशन ओरिएंटेशन से क्लास पूरी की पूरी करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ठीक है,
शुरू करते हैं 81 से। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपके लिए क्वेश्चन है, what is the radius of the circle, what is the radius of the circle if the angle of sector, ठीक है, angle of sector is 90 degree and the area of the circle is 196। अच्छा, इसमें थोड़ी सी एरर है, मैं उसको सॉल्व करवा दे रहा हूँ आपके लिए यहीं पे। एरिया ऑफ द सर्किल नहीं, एरिया ऑफ द सेक्टर यहाँ पे बोला गया है। ठीक है, area of the sector is इतना, ठीक है, इज इतना सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो अभी क्यों क्यों मुझे पता है, क्योंकि ये चीजें जब करोगे तो फिर आंसर नहीं मैच हो पाएगा। ठीक है, तो सेक्टर का ये एरिया गिवन है, सर्किल का गिवन होगा तो सेक्टर का एंगल के फिर कोई यूज ही नहीं है। ठीक है, तो इसलिए चलो देखते हैं कि क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करते हैं। ठीक है, आप दोनों तरीके से सॉल्व करना, अगर आपको लगता है कि नहीं वो सर्किल ही है तो आप एक बार देखना तो आपको खुद आइडिया होगा कि वो एक्चुअल में सर्किल नहीं है, वो सेक्टर का एरिया बोला गया है। ठीक है, अब बनाते हैं सर्किल। देखो ये है आपका सर्किल जिसमें एक सेक्टर बना रहा हूं मैं आपके लिए, ये सेंटर है मान लो, ठीक है, ये आपका वो सेक्टर है, ये पूरा का पूरा ये सेक्टर है जिसमें एंगल एंगल ये जो एंगल दिया है वो गिवन है 90 डिग्री। अच्छा तो गलत बन गया, अगर ये 90 डिग्री दिया है तो इसको 90 डिग्री जैसे ही बनाते हैं फिर। चलो आओ, एंगल क्योंकि दे रखा है उन्होंने इसलिए वैसे ही इसको फॉर्म करते हैं, ठीक है। हम्म। ये हो गया, तो इसको आप इतना ले लो, ठीक है। तो ये जो एंगल है स्टूडेंट्स वो है 90 डिग्री, ठीक है। इसमें और इन्होंने क्या दे दिया है, इस सेक्टर का, इस पूरे सेक्टर का एरिया भी इन्होंने दिया है, ठीक है। ये एंगल इन्होंने दे ही दिया कि एंगल की जो ये वैल्यू है, एंगल, एंगल की वैल्यू ये है थीटा 90 डिग्री स्टूडेंट्स। सेक्टर का एंगल जो है, जो सेक्टर एंगल फॉर्म कर रहा है वो ये है, और 196 इज द सेक्टर, सेक्टर का जो सेक्टर का एरिया है, ठीक है। आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है radius of the circle, R आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो आर आपको बताना है कि सर्किल का क्या है, आपका रेडियस क्या है, ठीक है, सर्किल का रेडियस क्या है। देखो इसको कैसे निकालते हैं वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनो। एरिया आपको गिवन है, ठीक है। आप ये समझो कि अगर एक सेक्टर का एरिया गिवन है, जब ये एंगल 90 डिग्री फॉर्म कर रहा था तो पूरा 360 होता है, इसका मतलब सर्किल का एरिया कितना हो जाएगा भाई, सर्किल एरिया कितना हो जाएगा, सर्किल एरिया कितना होगा जब इस सेक्टर का एरिया जिस, जिसने जो कि 90 डिग्री, अच्छा 90 डिग्री तो इससे आपको एक चीज पता चलता है कि ये एक चौथाई है, इस सर्किल के एरिया का एक चौथाई है, तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा, four times of sector area, ठीक है, सेक्टर एरिया का फोर टाइम्स हो जाएगा, जो सेक्टर का जो क्षेत्रफल है उसका चार गुना हो जाएगा, तो four, four times of one ninety six, तो इसको मल्टीप्लाई करके जो भी आएगा आंसर है यहाँ पे, ये आपको फिलहाल सॉरी सर्किल एरिया है। अब आपसे पूछा जा रहा है रेडियस क्या है, तो अगर रेडियस बताना है तो आपको पता है कि सर्कल का जो एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, और pi square, pi R square की वैल्यू इन्होंने पहले से निकाल रखी है भाई, सर्किल के एरिया आपको मालूम पड़ गया अब four multiplied by one ninety six, ठीक है ना। तो ये अब ये हो गया। अब इसमें से ये चीज़ें आपको ये पता चल गई, तो इसका मतलब अगर आर स्क्वायर निकालना है तो ये हो जाएगा four multiplied by one ninety six divided by pi, ठीक है, या और इसको सॉल्व करो तो four into one ninety six divided by twenty two divided by seven, तो सेवन कहाँ चला जाएगा, ऊपर आ जाएगा यहाँ पे। जब आप इसको स्टूडेंट सॉल्व करोगे तो आपकी आर की जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगी आपका 15.77। अब ये कहाँ से आया आप सोच रहे हो, तो इसको सॉल्व करो तो आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको सॉल्व करना है, आपका आंसर आएगा 15.77, ठीक है। तो आपका इस तरीके से 81 क्वेश्चन सॉल्व हुआ जिसमें रेडियस फाइंड आउट करना था। अब आप फिर से एक बार देख लो मैंने क्या कहा, सेक्टर का टोटल एरिया, टोटल सर्किल का एरिया हमें अगर फाइंड आउट कर लें, अगर हम लोग तो सर्किल का एरिया, तब आप रेडियस निकाल लोगे कैसे? Pi r square equals to total circle के एरिया, जैसे हमको पता चल गया, जैसे यहाँ पे आपको मालूम है four into one ninety six पता है, तो pi r square equals to one one ninety six into four कर दोगे तो उसमें से इस रिलेशन से आर की वैल्यू फाइंड आउट कर लोगे। लेकिन इसमें सेक्टर के एरिया दिया है तो सेक्टर के एरिया 196 है, तो सर्किल के एरिया कितना हो जाएगा? फोर टाइम्स ऑफ 196। अच्छा, मैंने फोर से ही क्यों मल्टीप्लाई किया स्टूडेंट? फोर से इसलिए मल्टीप्लाई किया क्योंकि सेक्टर जो है वो 90 डिग्री एंगल को कवर कर रहा है और सर्किल को कवर करने के लिए टोटल 360 डिग्री होना चाहिए, जो कि 90 का फोर टाइम्स है। तो 90 का फोर टाइम्स है, इस वजह से फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका सर्किल का एरिया पता चल जाएगा। ठीक है, ये मैंने किया। इस तरीके से आर की वैल्यू 15.77 आपके पास आ जाती है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। 82, क्वेश्चन नंबर 82 में बोला गया है आपसे, 82 में है what is the formula for perimeter of sector. तो सेक्टर देख लेते हैं कहाँ पे है, देखो ध्यान से, इसी में मैं बताना चाह रहा हूँ आपको। ये पॉइंट ए है, ये बी है, ये डी है, ये सी है। तो पूरा सेक्टर कितना हुआ, पूरा ध्यान से सुनो पहले, सेक्टर कितना हुआ, तो सेक्टर इसको बोलोगे आप, देखो यहाँ पे सेक्टर का पूरा पूरा पैरामीटर मतलब घेराव पूछा जा रहा है, तो आपसे पूछा जा रहा है ये पूरा पोर्शन, फिर इसको जोड़ते हुए ये और फिर ये, ठीक है। तो ये हो गया आर, ये हो गया आर और प्लस में ये वाला एरिया। तो प्लस में जो बी डी सी है उसको आप अगर आई मान लो तो ये टोटल क्या बन जाएगा, ध्यान से देखो, टोटल हो जाएगा B D C plus R plus R. कैसे पता चला भाई, बी डी सी ये, आर ये और ये आपका आर ये हो गया, तो टोटल यही तो हो गया जो परिमाप बता रहा है, जो परिमाप आपको बता रहा है किसका, सर्किल का नहीं सेक्टर का, सेक्टर का, ठीक है। सेक्टर का जो परिमाप है, जो सेक्टर का जो परिमाप है वो यही तो होगा B D C plus R plus R. कैसे, कैसे पता चला, फिर से बताता हूं आपको। देखो ये वाला पोर्शन, ये एक आर, ये एक आर, ये इतना पोर्शन ये घिरा है और इस ये सेक्टर इतने पोर्शन और घिरा है। इसको अगर हम लोग आई मान लें तो इसी को बी डी सी को हम लोग आई अगर मान लें तो इसको सीधे सीधे आप बोलोगे I plus R plus R कितना हो जाएगा, टू आर, ठीक है। आर प्लस आर हो जाएगा टू आर, तो आई प्लस टू आर हो जाएगा। तो देख लो कौन सा आंसर सही है, तो आपका बी आंसर बिल्कुल सही है जिसमें लिखा हुआ है आई प्लस टू आर, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका आंसर आपका ये सही हो जाता है, ठीक है। तो I plus two R is the correct answer, I plus two R, ठीक। चलो तो 82 हो गया आपका, समझ पा रहे हो, ये बहुत ही आसान है क्वेश्चन, इतना हार्ड नहीं था ये। 83 देखते हैं। 83 में स्टूडेंट्स आपसे बोला गया है, 83 में आपसे बोला गया है कि What is the area of conical object, ठीक है, कॉनिकल ऑब्जेक्ट कौन सा है, ये पूरा पोर्शन देखो, ये यहाँ से लेके यहाँ से लेके ये पूरा एरिया आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। हालाँकि ये कितना दिया है, इसमें कोई डायमेंशन एक मिसिंग है क्या लग रहा है, हम्म, ये भी देना चाहिए, इंक्लाइंड वाला देना चाहिए या तो ये देना चाहिए इनको, नहीं तो फिर कैसे फाइंड आउट कर पाएँगे ये कितना दिया है। कुछ मिसिंग है स्टूडेंट्स, चलो इसको स्किप करते हैं, इसको स्किप कर रहे हैं हम लोग क्योंकि इसमें कुछ डाटा मिसिंग है, एक कोई और कोई डायमेंशन दी होनी चाहिए तभी इसको आप निकाल पाओगे, ऐसे नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। चलो उसको छोड़ ही देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा देखते हैं, 84 देख लेते हैं। 84 क्वेश्चन नंबर 84 में आप देखो स्टूडेंट्स, तो इसमें आपको पता चल रहा है कि जो ये सेक्शन बना हुआ है उसका एरिया निकालना है, ठीक है। What is the area of lamina, lamina बोलते हैं इस पूरे पार्ट को। देखो पूरा पार्ट कौन सा है, ये वाला, ठीक है, ये पूरा पोर्शन और स्टूडेंट्स ये वाला पूरा पोर्शन, ठीक, ध्यान से देख लो, इसलिए मैं मार्क कर देता हूँ कि कौन सा एरिया है ये जो आपको निकालना है, ठीक है। ये पूरा पोर्शन है, ये आपको एक डायमेंशन दिया है 100, ये दिया है 50, ये दिया है 160, ये दिया है 60, ठीक है। तो चलो अगर आप इसको 1 मान लो, इसको 2 मान लो, तो टोटल एरिया अगर आपको फाइंड आउट करना है, टोटल एरिया, टोटल एरिया अगर आपको पता करना है, ठीक है, हिंदी में भी बता ही रहा हूं आपको, इतना डरने की जरूरत नहीं है। टोटल एरिया मतलब टोटल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल अगर आपको ज्ञात करना है तो पहले वाले का एरिया निकाल लो, हम्म, और उसको जोड़ो दूसरे वाले एरिया से, सेकंड एरिया जो है उससे आप जोड़ दो। तो पहला एरिया ये है, दूसरा एरिया ये, इसको जोड़ दो। तो चलो पहला एरिया निकालते हैं, क्या हो जाएगा। तो पहले एरिया की लंबाई कितनी भैया, लंबाई है आपकी 100, लंबाई गुणे चौड़ाई ही तो कर दोगे, आयत का अगर क्षेत्रफल निकालना है लंबाई गुणे चौड़ाई ही करोगे ना, ये हो गया प्लस। अब आप इसका निकालो तो देखो यहाँ से लेके यहाँ तक इन्होंने इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक इन्होंने 160 दे रखा है, ठीक है भाई, 160 हो गया, मल्टीप्लाइड बाई कितना, ये देखो ये 60, तो ये हो जाएगा 60। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 14600 M M square. M M square क्यों, क्योंकि ये एरिया है निकाल रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो टोटल एरिया ये हुआ, जिसमें आंसर आपका कौन सा सही हो जाएगा, B answer is the correct answer, ठीक है। एक बार चेक कर लेना, कैलकुलेट कर लेना, इसको चेक करो कि कितना आंसर आएगा, आप खुद ही समझ जाओगे कि किस तरीके से ये इतना आया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये लैमिना का एरिया निकालते हैं, बहुत ही सिंपल था, वैसे भी दो rectangle के एरिया आपको जोड़ना था और कुछ करना नहीं था यहाँ पे, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 85, क्वेश्चन नंबर 85 में है आपके लिए, क्वेश्चन नंबर 85 है जिसमें आपसे ये बोला गया है, ठीक है, आ, कि आपको फाइंड आउट करना है स्टूडेंट्स, वेट थोड़ा सा रुक जाइए, हम्म, आपको फाइंड आउट करना है हम्म 85 में आपको फाइंड आउट करना व्हाट इज द एरिया, ठीक है, ठीक है, what is the area, area of the sector, what is the area of the sector, what is the area of the sector whose diameter is given and angle is given. Circle बनाते हैं, एक सेक्टर फॉर्म करते हैं, एंगल इसमें गिवन है 120 डिग्री और इसका जो, अ, डायमीटर है, कहने का मतलब ये जो पूरा पूरा ये है यहाँ से लेके यहाँ तक 40 है, तो ये रेडियस क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा, तो ये भी 20 और ये भी 20, ठीक है ना। समझ पा रहे हो सेक्टर कहाँ पे है? आपने सेक्टर देख लिया, सेक्टर आपने समझ लिया किसको कहते हैं, सेक्टर इसको बोलते हैं, ठीक है। ये वाला पोर्शन पूरा, ये, ये ओ मान लो, ये ए मान लो और ये बी मान लो, ठीक है। तो इस तरीके से ये सेक्टर फॉर्म हो गया। आपसे पूछा जा रहा है what is the area of the sector, तो इस सेक्टर का आपको एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है भाई। एरिया फाइंड आउट करेंगे, बिल्कुल करेंगे। तो एरिया फाइंड आउट करना है स्टूडेंट्स, तो एरिया फाइंड आउट करने के लिए यहाँ देखो आप कि, अ, एंगल गिवन है, तो एरिया निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो एरिया ऑफ सेक्टर, पूरा अगर सर्किल का एरिया निकाला जाए तो पाई आर स्क्वायर होगा, जानते ही हो। पाई आर स्क्वायर पूरे सर्किल का एरिया होगा स्टूडेंट्स, और सेक्टर कितने एंगल में है, तो एंगल अगर वो थीटा है तो डिवाइडेड बाई 360, याद रखना थीटा यहाँ पे डिग्री में यूज करेंगे, क्यों? क्योंकि ये जो है ये पूरा का पूरा रेशियो है, ठीक है, रेशियो ऑफ एंगल है ना, इसीलिए दोनों एंगल आपको किसमें बताना पड़ेगा, डिग्री में ही बताना पड़ेगा, ठीक है, याद रखना। यहाँ तक ब्रैकेट तक की बात कर रहा हूँ। चलो तो सॉल्व करते हैं भाई, फटाफट इसको सॉल्व करते हैं। पाई की वैल्यू हो जाएगी twenty two by seven multiplied by R square, R square means 20 का स्क्वायर, ठीक है भाई। थीटा, थीटा कितना गिवन है आपको, 120 डिग्री गिवन है, डिवाइडेड बाई ब्रैकेट में ले लो इसको 360, ठीक है, 360, जीरो से जीरो कट गया तो ये, ये हो जाएगा 3 टाइम्स, फिर इसको जब सॉल्व करोगे तो हो जाएगा twenty two by seven twenty into twenty divided by three. फिर जब आप इसको सॉल्व करोगे स्टूडेंट्स तो ये आपका आंसर आ जाएगा four one eight point six six M M square, ठीक है। एक बार मैं भी सॉल्व करता हूँ, मैं केलसी से देखो सॉल्व करने चल रहा हूँ, आप भी सॉल्व करो, आप अपने से सॉल्व करो, मैं आपको जल्दी बताने के लिए केलसी से सॉल्व कर रहा हूँ, बट आपको अपने से ही सॉल्व करना है, ठीक है। चलो अपने से आपको सॉल्व करना है, डिवाइडेड बाई 3, हाँ बिल्कुल, तो ये हो जाएगा, हम्म, लगभग ये नियरली इतना आ रहा है, ठीक है ना, ये याद रखना। तो इस तरीके से आपको करना होगा, ठीक है। देखो मैंने क्या किया, पहले ध्यान सुन लो। एरिया ऑफ द सेक्टर निकालने का फॉर्मूला होता है टोटल सर्किल का एरिया मल्टीप्लाइड बाई कितने एंगल में सेक्टर है, तो एंगल ये हो गया थीटा में और डिवाइडेड बाई 360, तो ये आपका फुल एंड फाइनल फॉर्मूला है, ठीक है, ये याद रखना, ये ठीक है, ये याद रखना, जिसके बाद आपको पता चलेगा कि आंसर किस तरीके से निकालना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। 86, क्वेश्चन नंबर 86, क्वेश्चन नंबर 86 में स्टूडेंट्स आपके लिए है what is the length of arc.
देखो पहले पहले समझो कि आर्क कहाँ है, पहले ये बता देता हूँ आपको मैं कि आर्क कहाँ पे है। बोला गया है व्हाट इज द आर्क, ठीक, what is the arc of the sector, arc of the sector, length of the arc of the sector whose radius is, मतलब जिसका रेडियस 15 सेंटीमीटर है और एंगल कितना फॉर्म कर रहा है वो सेक्टर 40 डिग्री, 40 डिग्री यहाँ पे एंगल फॉर्म कर रहा है, उसका रेडियस है 15, ये वाला ये रेडियस 15 है, ठीक है, और ये पूरा का पूरा ये सेक्टर है इस सर्किल का। तो बता रहे हैं कि लेंथ ऑफ द आर्क, तो आर्क कहाँ होती है पहले वो समझो, ये ए है, ये बी है और ये सेंटर ओ है, ठीक है। तो इसमें जो आर्क वाला जो पोर्शन है स्टूडेंट्स वो है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये है लेंथ ऑफ द आर्क। तो length of the arc L मान लो, रेडियस आर मान लो, ठीक है, ये सेंटर ओ है ही है। तो आपको बताना है इस पूरे गिवन डाटा के अकॉर्डिंग कि थीटा की वैल्यू अगर 40 डिग्री है, आर की वैल्यू 15 है, तो आप एल बताओ कितना होगा, ठीक है। तो आपके पास एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है कि angle theta is equals to length of arc, length of arc, arc, arc A B, यहाँ पे आर्क क्या है, ए बी है, ठीक है, याद रखना, अपॉन रेडियस मतलब त्रिज्या, ठीक है स्टूडेंट्स, याद रखना। लेंथ ऑफ आर्क मतलब आर्क की लंबाई, आर्क की लंबाई, आर्क की लंबाई अपॉन त्रिज्या, ठीक है, तब जाके ये कोण आपको पता चलता है। तो अगर इस कोण को आपको मालूम है कि ये थीटा है तो चलो इसमें डाटा रखते हैं, सारी वैल्यूज रखते हैं। तो ये 40 डिग्री है, लेंथ ऑफ आर्क एल हमने मान लिया है, लेंथ ऑफ आर्क किसको बोल रहे हैं, ए बी को बोल रहे हैं, ठीक है, ए बी हो गया, त्रिज्या आपको पता है 15 होता है। तो चलो आओ देखते हैं। तो हाँ ये देखो अब यही आ गया। अब आपको ये समझना है कि ये जो थीटा ले रहे हैं वो रेडियन में लेंगे या डिग्री में, तो यहाँ डिग्री में नहीं लेंगे, ये रेडियन में लेंगे। किसमें लेंगे, रेडियन में लेंगे, रेडियन में लेंगे, याद रखना ये डिग्री में नहीं लेंगे, जबकि यहाँ डिग्री में दिया है। तो अब अगर आप इसको डिग्री से हटाना चाहते हो तो कैसे हो जाएगा, 40 into pi divided by 180। तो ऐसे करके लिखोगे तो ये किसमें आ जाएगा, रेडियन में आ जाएगा, आर ए डी रेडियन में। तो इसको रेडियन में लिखना है हम लोगों को, ठीक है, डिग्री में नहीं लिखना है, याद रखना है। तो रेडियन में लिखो 40 मल्टीप्लाइड बाई पाई डिवाइडेड बाई 180, ठीक है, ये होगा करेक्ट। तो एल की वैल्यू ये है डिवाइडेड बाई 15। तो अब यहाँ से अगर आपको एल निकालना है तो एल इज इक्वल टू हो जाएगा 15 के से मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा 40 into pi into 15 divided by 180, hmm, is equals to हो जाएगा, चलो वहाँ नहीं लिखते, वहाँ तो मैं ही दिख रहा हूँ, ठीक है, चलो मैं अपने को थोड़ी देर हटा देता हूँ। हम्म, तो यहाँ पे ये हो जाएगा कितना? 40 multiplied by pi pi means 3.14 multiplied by 15 divided by 180 तो इसको जब सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स तो देखो क्या आएगा। इसको सॉल्व करते ही आपको पता चलेगा, एक मिनट हाँ इसको सॉल्व करेंगे तो देखो क्या आएगा, वो देख लेते हैं। तो हो जाएगा 40 multiplied by 3.14 multiplied by 15 ठीक है डिवाइडेड बाई 180 तो जब आप इसको करोगे तो ये हो जाएगा 10 पॉइंट ये हो जाएगा आपका 10 point four ten point four ten point four centimetre इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है? तो याद रखना इसका आंसर हो जाएगा टेन पॉइंट फोर ठीक है, जो कि आपका आंसर नंबर डी है, ठीक है? तो जो कि आपका आंसर नंबर क्या है? डी है। तो 86 का ये आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है? चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 87 ठीक है? तो 87 नंबर पे जरा फटाफट देखिए, पढ़िए इसको 87 क्वेश्चन। इसमें लिखा है व्हाट इज़ द लेंथ, लिखा है what is the length of, what is the length of arc of a sector, arc of a sector. फिर वही कहानी, अगर ये सर्किल है, ये है आपका सेक्टर जिसका एंगल इन्होंने इस बार दिया है, इस बार एंगल दिया है, इस बार 36 दिया है एंगल इन्होंने, देखो इस बार एंगल इन्होंने 36 दिया और रेडियस दिया है 3.6। तो रेडियस इसका कितना है 3.6 और एंगल कितना गिवन है 36। तो इनका जान, इनको, इनको जानना है कि ए बी, ए बी जो ये आर्क की जो लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक, अगर हम इसको एल मान लें तो बताना है कि इस, इस लेंथ की क्या वैल्यू होगी। ठीक है भाई, निकाल लेंगे। तो निकालने के लिए क्या तरीका है, कोण, जो ये कोण है, जो कोण ये बन रहा है कोण थीटा, ठीक है, कोण थीटा बराबर हो जाएगा एल बाई आर, मतलब length of arc A B, जो कि ए बी है, यहाँ पे ए बी है ये, ठीक है, ए बी है लेंथ एल बाई आर. तो एल आपको पता करना है, ठीक है, और इसकी आर की वैल्यू दिया है 3.6 और थीटा की वैल्यू हम लोग निकालेंगे, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू हम लोग डिग्री में नहीं लिखेंगे, उसको लिखेंगे हम लोग किसमें, रेडियन में लिखेंगे, याद रखना रेडियन में लिखेंगे। तो 36 मल्टीप्लाइड बाई पाई, ये डिग्री में पहले से लिखा था, ये हो जाएगा 180, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा एल बाई थ्री पॉइंट सिक्स। जब आप इसको सॉल्व करोगे, जब इसको आप सॉल्व करोगे तो देखो क्या क्या कैसे होगा। एल की वैल्यू यहाँ से अगर निकालना हो आपको तो 3.6 को इधर मल्टीप्लाई करो, तो three six multiplied by pi multiplied by 3.6 divided by 180 degree, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा टेन, तो ओवरऑल देखा जाए तो ये हो जाएगा टू इंटू बाईस बटे सात into three point six divided by ten divided by ten हो जाएगा, ठीक है? जब आप इसको सॉल्व करोगे स्टूडेंट्स जब इसको आप सॉल्व करोगे तो मैं भी एक बार फिर से सॉल्व करता हूँ आपके लिए। Two multiplied by twenty two multiplied by three point six divided by seventy ठीक है? तो ये हो जाएगा आपका टू पॉइंट टू ठीक है? तो आपका आंसर आ जाएगा students two point two six centimetre तो ये आपका आंसर कौन सा है? ये आपका आंसर हो जाएगा बी आंसर ठीक है? तो B answer is the correct answer ठीक है? B is the correct answer ठीक है? तो 87 का ऐसे हो जाएगा। देख लो, इसमें फॉर्मूला क्या यूज़ कर रहे हैं? फॉर्मूला है आपके पास ये, ठीक है? कोण बराबर arc upon radius arc upon radius मतलब जो एंगल है, जो जो सेक्टर का एंगल है थीटा वो हो जाएगा आर्क की length A B A B length divided by radius ठीक? तो इस तरीके से आपका आंसर निकला। आगे देखते हैं। 88 क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं। 88 में what is the area of surface what is the area of surface तो चलो इसमें भी पहले मैं मार्क कराता हूँ आपको कि सरफेस एक्चुअल में है कहाँ। देखो, पहली चीज़ ये समझो कि अगर मैं मानूं ये ए है, ये बी है, ठीक है, समझ पा रहे हो? ए बी सी डी इस तरीके से है। तो देखा जाए तो ये एक तरीके का आयत है, अगर इसको मैं पूरा मिला दूँ तो। लेकिन ये मिला नहीं है, इतना पोर्शन काट के निकाला गया है, इतना पोर्शन आपका काट के निकाला गया है, यहाँ से लेके यहाँ तक का ये पूरा पोर्शन कट करके बाहर निकाला गया है। तो देखा जाए तो अगर मैं टोटल एरिया की बात करूँ, अगर मैं टोटल एरिया की मैं बात करूँ, टोटल एरिया ऑफ़ सरफेस मतलब जो आपको निकालना है ओवरऑल, तो वो आपका टोटल एरिया ए मतलब ए बी टोटल एरिया जो है आपका वो ए बी सी डी जो ये ये है आपका टोटल ओवरऑल माइनस ये वाला जो पार्ट है आपका, ये जो पार्ट है ये, ठीक है। आप इसको अगर ओ एम मान लो तो इधर एम एन पी मान लो इसको, ठीक है। चलो मैं वहाँ पे भी मार्क कर रहा हूँ आपके लिए, मैं इसकी बात कर रहा हूँ ओ एम, ठीक है, पी और एन। अगर इस एरिया को माइनस कर दें हम लोग तो क्या हम लोगों को टोटल एरिया अपना जो जिसको, जिस सरफेस एरिया को हम फाइंड आउट करना चाहते हैं, क्या वो एरिया निकल जाएगा? तो जी हाँ, बिल्कुल निकल जाएगा। तो पहले rectangle का एरिया निकालते हैं ओवरऑल पूरा फुल rectangle का एरिया निकालते हैं, तो ये हो जाएगा सिक्सटी, क्योंकि इसकी लंबाई देखो सिक्सटी है और चौड़ाई कितनी है फोर्टी। कैसे पता चला? ये ये ओवरऑल फोर्टी, ठीक। तो टोटल तो पता चल जाएगा आसानी से, लेकिन इसका कैसे निकालोगे आप? तो ये क्या है, एक तरीके का ट्रेपेजियम है। तो ट्रेपेजियम में आपको मालूम है, अभी भी मैंने बताया भी था, फिर से मैं बता रहा हूँ कि अगर इस तरीके का शेप है जिसमें दो पैरेलल है साइड्स, जिसमें एक ट्वेंटी इसमें दिया रखा है और एक इसमें फोर्टी दिया है, ठीक है, और इन दोनों के बीच का गैप भी आपको पता है, तो आप आसानी से एरिया निकाल सकते हो, ठीक है। तो गैप क्या हो जाएगा, गैप इसमें गिवन है ट्वेंटी, तो इसका एरिया होता था, वैसे भी आप एरिया जानते हो, अगर ये ए है, ये बी है और ये एच है, तो आपको पता होना चाहिए कि one by two A plus B into H is the area.
तो जरा इसका एरिया निकालो तो हो जाएगा one by two A plus B A plus B मतलब ए की वैल्यू है ट्वेंटी बी की वैल्यू है फोर्टी ट्वेंटी प्लस फोर्टी ठीक है? और एच की वैल्यू कितनी है? ट्वेंटी ठीक है? देखो एच की जो वैल्यू है वो है ट्वेंटी तो ये हो जाएगा आपका वन बाई टू <clears throat> चलो यहाँ लिख देता हूँ one by two twenty plus forty कितना हो जाएगा? सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी इससे इसको काट दो तो ये हो जाएगा टेन मीन्स ओवरऑल ये आ गया छः सौ। ठीक है तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा छः सौ। <clears throat> ठीक है <clears throat> तो ये आपका आंसर हो जाएगा छः सौ। हम्म तो ये हो जाएगा सिक्स इंटू फोर चौबीस सौ माइनस छः सौ। ठीक है तो कितना हो जाएगा ये आपका अठारह सौ। तो अठारह सौ अठारह सौ पाँच आ रहा है। नहीं, ये आंसर नहीं है। या तो इसमें कुछ मिस्टेक है, या तो फिर कुछ होगा। ठीक है, ये आंसर आ रहा है वैसे। ठीक है तो अगर आप इस तरीके से कैलकुलेट करोगे जि, जिस जिसमें ये सिक्सटी है, ये फोर्टी है, ये ट्वेंटी है मतलब ये वाला, ये ट्वेंटी है, ये फोर्टी है, ये ट्वेंटी है तो आपका आंसर अठारह सौ आएगा। ठीक है तो याद रखना आंसर ये आपका सी ही सही होना चाहिए, लेकिन ये फाइव नहीं होगा, ये ज़ीरो होगा, तब आपका सी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, याद रखना इस इसको थोड़ा सा कुछ इसमें सिली मिस्टेक है, इसमें देख लेना, ये अठारह सौ लिखा हुआ है, अठारह सौ एम एम स्क्वायर। ठीक है, चलो तो इस तरीके से आपको एरिया फाइंड आउट हो गया। आगे देखते हैं what is the name of shaded portion बहुत ही आसान है, ये तो बहुत ही आसान है। कह रहे हैं कि शेडेड पोर्शन को हम लोग क्या बोलते हैं? आपको मैंने अभी पिछ, बताया पीछे वाले उसमें किसको सेगमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं स्टूडेंट सेगमेंट बोलते हैं। पीछे क्लास में बताया था, इसको भी सेगमेंट बोलते हैं। मतलब जब सर्किल को एक कोई लाइन ए बी दो हिस्सों में तोड़ती है तो वो दो सेगमेंट्स का निर्माण करती है, दो अलग अलग सेगमेंट को बनाती है। एक को बोलते हैं माइनर, एक को बोलते हैं माइनर सेगमेंट, एक को बोलते हैं मेजर सेगमेंट। तो मेजर वो होता है जो बड़ा होता है, जो बड़ा होता है, और जो छोटा होता है स्टूडेंट्स उसको कहते हैं माइनर सेगमेंट। तो एक तरीके से ये जो पूरा पोर्शन है जिसमें जिस घिरे हुए पोर्शन के जिसकी ये बात करना चाहते हैं, इन्होंने कहा what is the name of shaded portion. Shaded portion ये है आपका। तो ये जो शेडेड पोर्शन है वो इस लाइन से इधर और इस साइड <clears throat> का पूरा पोर्शन बना हुआ है, सर्किल को दो हिस्सों में तोड़ रही, इसको हम लोग कहते हैं सेगमेंट। ठीक है, स्पेलिंग देख लेना, शायद मैं गलत लिख रहा था अभी तक, सेगमेंट बोलते हैं इसको। तो ये ए आंसर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। ठीक है, मेजर सेगमेंट और माइनर सेगमेंट दो होते हैं। सेक्टर आपको पता ही है, सेक्टर आप जानती हो, अगर आपकी ये सर्किल है तो ये जो पूरा पोर्शन जो कि सेंटर को भी मैं आ, से भी लाई करता है, इसको हम लोग कहते हैं सेक्टर। आर्क आप समझ ही रहे हो, इसको आर्क बोलते हैं। कॉर्ड आप किसको बोलते हो? कॉर्ड जो ये लाइन बोलते हो, जो ए बी ये जो लाइन बना रहे हो ये इस टाइप से, जिससे जैसे ये ए बी लाइन ये बनाए थे तो इसको आप कॉर्ड बोलोगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको चारों चीज़ें समझ में आ गई। मतलब अगर मैं ए बी बोलूँ तो ए बी लाइन को, ए बी लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं? कॉर्ड बोलते हैं। ठीक है, आर्क क्या होता है? ए से लेके बी तक का ये वाला पैरामीटर वाला पार्ट जो हो जाएगा। अगर मैं इसको सी बोल दूँ तो आर्क को आप बोलोगे ए सी बी। ठीक है, सेक्टर आपको पता ही है कि अगर इस सेंटर से लेके यहाँ तक कि ये पूरे के पूरे एरिया को कितना, इस पूरे के पूरे एरिया को यहाँ से लेके ये पूरा एरिया, सेक्टर कहलाएगा। और सेगमेंट क्या होगा, तो सेगमेंट आपको मैंने बताया है कि ये वाला पोर्शन ऊपर का, ठीक है, आ रहा है समझ में। इस तरीके से आपको अच्छे से चीज़ों को समझना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए, प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिए एक बार, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं 90 नंबर, ठीक है। हम्म, सोचते हो ये फनी कैसे हो गए, है ना, इतना सीरियस पढ़ा रहे हैं, हाँ हाँ हाँ। चलो आओ देखते हैं, which line is called chord. अब देखो वही बात आ गई, कॉर्ड किसको बोलते हैं, कह रहे हैं कॉर्ड किसको बोलते हैं, तो ए बी लाइन ही तो वो आपकी कॉर्ड है। अभी तो जस्ट पीछे वाले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि जो ये ए से लेके ये जो बी तक की जो लाइन बनाए हो, जो कि वृत्त को, जो कि वृत्त को दो हिस्सों में तोड़ देती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्ड। तो ए बी जो लाइन है वही आपकी कॉर्ड है, तो जो ए बी लाइन है वो बी आंसर आपका बिल्कुल सही है, तो B is the correct answer, ठीक है, आ रहा है समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 91, क्वेश्चन नंबर 91 में देखो स्टूडेंट्स, इसमें ये बोला गया है आपसे क्वेश्चन नंबर 91 में कि what is the area of circle whose diameter is इतना। अब आप बताओ एरिया ऑफ सर्किल ये पूछने लगे, इतना छोटा सा क्वेश्चन, तो pi r square is the area, तो या फिर pi d square by four is the area. अगर डायमीटर के टर्म में लिखोगे तो ये लिखोगे, रेडियस के टर्म में लिखोगे तो ऐसे लिखोगे। तो अगर आपको डायमीटर गिवन है तो आप आसानी से निकालोगे, तो पाई की वैल्यू हो जाएगी बाईस बटे सात और मल्टीप्लाइड बाई आपका हो जाएगा डी, तो डी की वैल्यू है कितना 50, तो 50 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 4। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे स्टूडेंट्स तो आपका ये आंसर आ जाएगा 1962.5। तो चलो एक बार सॉल्व कर ही लेते हैं, ये हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। मैं कैलकुलेटर उठाता हूँ और आप भी सॉल्व करो। बाईस बटे सात multiplied by fifty into fifty divided by four, तो ये हो जाएगा आपका one nine four, one nine six four आ रहा है, वन नाइन सिक्स फोर के नियर अबाउट आ रहा है, ठीक है, यही है नियर, नियरली जो आपका सिमिलर है वो सी से मैच कर रहा है। तो ninety, nineteen six two point five centimetre square इसका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा सर्किल का। तो बहुत ही आसान था, इसमें कुछ नहीं था, ये लल्लू सा क्वेश्चन था आपके लिए, ठीक है। चलो 92 देखते हैं। तो 92 में आपसे बोला गया है, 92 में बोला गया है, 92 क्वेश्चन नंबर में, what is, what is the name of the region of the circle, what is the name of the region, region means क्षेत्र, मीन्स क्षेत्र, उस क्षेत्र का क्या नाम है, सर्किल के उस क्षेत्र का नाम क्या है, जो, जो क्या है between any two point of the circumference. मतलब जैसे ये है पूरा, ऐसे मान लिया ये आपका पूरा सर्किल है, तो एक लाइन अगर ऐसे बना देते हैं हम लोग, तो कह रहे हैं between A to B, what is the name of the region, region, region means ये वाला रीजन, इस रीजन का, इस एरिया का, रीजन मीन्स एरिया होता है, इसको रीजन भी बोलते हैं, R E G I O N, region भी बोलते हैं। तो इस रीजन को कहते क्या है, तो इसी को तो सेगमेंट बोलते हैं भैया, सेगमेंट इसी को तो कहते हैं। तो एक तरीके से बी आंसर आपका बिल्कुल सही हो गया, ठीक है। तो segment is the correct answer, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं भाई, फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अपने।
हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 93 तो क्वेश्चन नंबर 93 में आपसे बोला गया है students what is the radius of the circle whose circumference is इतना? सर्कमफ्रेंस आपको गिवन है मतलब टू पाई आर की वैल्यू गिवन थोड़ा मैं फास्ट हो रहा हूँ। टू पाई आर की वैल्यू गिवन है फोर फोर ज़ीरो सेंटीमीटर ठीक है? इतना आपको गिवन है तो कह रहे हैं what is the radius तो रेडियस तो बहुत आसान है भाई two into twenty two by seven mean यहीं पे बात कर रहा हूँ, इसको सॉल्व कर रहा हूँ। तो मल्टीप्लाइड हाँ मल्टीप्लाइड बाई आर तो आर की वैल्यू ही तो पता करना है is equal to four four zero ये से ये पूरा पूरा ये कट गया, ठीक है? सेवन सीधा मल्टीप्लाई तो आर की वैल्यू हो जाएगी ten into seven that is seventy centimetre तो ये हो जाएगा बी आंसर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है? चलो नाइन्टी फोर देखते हैं, बहुत ही आसान। रेडियस समझ रहे हो ना, इसको कहते हैं रेडियस ये त्रिज्या। What is the area of circular surface if the radius is circular है ये, ठीक है? इसका रेडियस इन्होंने दे रखा है चौदह सेंटीमीटर तो ये कह रहे हैं इसका एरिया बताओ। तो एरिया तो बहुत आसान है सर्किल का एरिया आप जानते हो पाई आर स्क्वायर होता है। तो पाई आर स्क्वायर मतलब बाईस बटे सात मल्टीप्लाइड बाई आर स्क्वायर तो आर की वैल्यू कितनी है? फोर्टीन तो फोर्टीन इंटू फोर्टीन इसका स्क्वायर करोगे ना तो ये जाएगा twenty two by seven into fourteen into fourteen तो सात दूनी चौदह, ठीक है? तो ये हो जाएगा twenty two multiplied by two multiplied by fourteen तो ज़रा इसको सॉल्व करो, क्योंकि मेरी कैलकुलेशन वीक है, इसलिए मैं कैलकुलेटर लूँगा। आप लोग इंटेलिजेंट बॉय हो तो आप लोग अपने से सॉल्व करोगे, ठीक है? तो ये हो जाएगा आपका six one six centimetre square. तो सिक्स वन सिक्स देखते हैं इसमें कहाँ है। तो सिक्स वन सिक्स नहीं है, लेकिन ए आंसर आपका बिल्कुल क्लोज है तो ए आंसर। अच्छा ये अंतर क्यों आ रहा है? जो मैं बाईस बटे सात लिख दे रहा हूँ, इसको आप थ्री पॉइंट वन फोर लिखो तो आपका डायरेक्ट वही आंसर आ जाएगा, ठीक है? थ्री पॉइंट वन फोर लिख के ये लोग कर रहे हैं, इसी वजह से ऐसा आ रहा है। बाकी आप six one six is the finest correct answer, ठीक है? तो ये हो जाएगा आपका छः सौ पंद्रह दशमलव चौवालीस आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको भी आ, सही मान सकते हो, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है? चलो आओ तो आगे देखते हैं स्टूडेंट्स। आगे आपका क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर है 95 क्वेश्चन नंबर 95 देखते हैं। Question number 95 what is the circumference मतलब इसका परिमाप क्या होगा? Circle whose diameter is seven तो अगर ये टोटल दिया है सेवन सेंटीमीटर तो इसका परिमाप मतलब इसका ये जो घेराव है, परिमाप टू पाई आर होता है, घेराव है ना, टू पाई आर होता है, या फिर टू पाई आर. अच्छा आर को अगर डी बनाओगे तो डी बाई टू लिखोगे ना, डी बाई टू ही तो आर होता है, तो टू से टू कट गया, बोले तो पाई डी, तो अगर पाई डी निकालना है आपको तो पाई की वैल्यू कितनी है, twenty two by seven multiplied by D means diameter, diameter means व्यास, तो व्यास तो आपको दिया है सेवन सेंटीमीटर, तो सेवन मल्टीप्लाई तो सेवन सेवन कट गया, twenty two is the correct answer, तो twenty two is the correct answer means A answer is the correct answer, ठीक है। चलो और 96 देखते हैं भाई, 96 96, what is the radius of the circle, what is the radius of the circle whose diameter is इतना। Radius of the circle, radius diameter का आधा होता है, रेडियस डायमीटर का आधा होता है। डायमीटर बोले तो व्यास, रेडियस बोले तो त्रिज्या। तो अगर डायमीटर इसमें आपको दिया है 44 तो रेडियस हो जाएगा d by two, that is 44 divided by two, that is 22 centimetre, ठीक है। तो ये आपका बी आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 96 का आपका क्या हो गया स्टूडेंट्स, बी आंसर बिल्कुल सही हो गया। चलो आओ आगे फटाफट देखते हैं, लल्लू लल्लू क्वेश्चंस आ गए हैं लग रहा है मार्केट में। चलो आओ 97 question number, what is the diameter of the circle if the if the area of the circle is इतना। अब बताओ इस सर्किल का पूरा एरिया आपको पता है कितना है, 78.5 सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया पता है। पूछा जा रहा है कि बताओ इस सर्किल का डायमीटर कितना है, तो डायमीटर मान लिया, इसका डायमीटर मान लिया डी है, तो आपको पता है डायमीटर और एरिया में क्या रिलेशन है, तो पाई डी स्क्वायर बाई फोर। अगर डायमीटर टर्म में ये एरिया लिखें तो इसको एरिया क्या हो जाएगा 78.5। सॉल्व करेंगे, D square 78.5 multiplied by 4 divided by pi. चलो सॉल्व करते हैं, फिर मैं बताता हूँ कि डी की डायरेक्ट वैल्यू क्या निकलेगी। तो यहाँ पे डी इज इक्वल टू जो भी आएगा वो अंडर रूट में लिखेंगे। तो फिलहाल के लिए 78.5 into 4 divided by 3.14, 100 आ गया, under root of answer that is 10। ये जब इसको सॉल्व करोगे ना स्टूडेंट्स तो देखो इसमें बड़ी फिट वैल्यू आ रही है 100, ठीक है, हम्म, 100 आ रही है, तो 100 आ रही है तो ये 100 का जो हो जाएगा वो हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, तो डी की वैल्यू आ जाएगी 10 सेंटीमीटर, तो बी आंसर इज बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। 97 का बी आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलो 98 देखते हैं भाई, 98 फटाफट, 98 देखो, तो 98 क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लो, ये 98 देखो, 98, what is the area of the circle if the radius is 10। तो भाई एरिया और रेडियस ये तो बहुत पुराना खेल है अपना, पाई आर स्क्वायर होता है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात लिखो, आर की वैल्यू इन्होंने दे रखा है 10, तो 10 का स्क्वायर कर दो, जो भी आएगा आंसर। तो इसका जो आंसर आएगा स्टूडेंट्स वो आएगा पहला आंसर जिसकी वैल्यू हो जाएगी 314 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो that is the correct answer, then A is the correct answer, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 99, क्वेश्चन नंबर 99 को सॉल्व करते हैं। What is the radius of, what is the radius of semicircle, semicircle, semicircle means क्या होता है, अर्धवृत्त, अर्धवृत्त की बात कर रहे हैं, अर्धवृत्त कह रहे हैं what is the radius of semicircle if the circumference of semicircle is इतना। तो सर्कमफ्रेंस जरा बनाते हैं फिर आपको बताता हूँ कि क्या है। देखो ये है आपका, ठीक है, तो आपसे रेडियस पूछा है तो ये, ये आर है, ये भी आर है, ये सेंटर है इसका ओ, ठीक है, और इसका पूरा पूरा सर्कमफ्रेंस जो दिया है वो आपको दिया है टोटल, अ, 28.26, मीन्स आपको क्या गिवन है, पूरे सर्किल का सर्कमफ्रेंस क्या होता है 2 पाई आर, आधे का क्या हो जाएगा 2 पाई आर का आधा मीन्स पाई आर प्लस ये वाला टू आर, तो टू आर ये मिला के टोटल आपको दे दिया गया है 28.26, ठीक है भाई।
अब ये जानना चाहते हैं व्हाट इज़ द रेडियस, तो यहाँ से आप रेडियस तो आसानी से निकाल ही सकते हो, ठीक है। कैसे निकालोगे, आर को इसमें बाहर निकालो, आर को यहाँ से बाहर निकालो तो ये हो जाएगा पाई प्लस टू, ठीक है, pi plus two is equal to twenty eight point two six. तो आर निकालना है तो आपका ये हो जाएगा twenty eight point two six divided by pi, pi की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, तो three point one four plus two means five point one four. तो ज़रा इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि मेरी कैलकुलेशन है वीक, आप हो स्ट्रॉन्ग तो आप अपने से सॉल्व करोगे और मैं कैलकुलेटर से, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर नाइन, तो आंसर आ जाएगा स्टूडेंट्स, ये हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर नाइन सेंटीमीटर। तो A answer is the correct one answer, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखते हैं। बहुत ही आसान था, बेहद आसान था, बस कैलकुलेशन थोड़ी सी थी। व्हाट इज द डायमीटर, इसमें देखो what is the diameter of the semicircle, what is the diameter of the semicircle, semicircle में वही अर्धवृत्त, circumference of semicircle is इतना, तो सेम वैसे ही है, ये आपके लिए हो गया होमवर्क, एकदम सेम वही है, कॉपीराइट है क्वेश्चन, एकदम वैसे ही है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन जीरो वन, एक सौ एक का देख लेते हैं। What is the area of semicircle, area of semicircle पूछा जा रहा है। अगर सर्किल होता तो एरिया क्या होता बच्चों, पाई आर स्क्वायर होता, लेकिन क्योंकि ये सेमी सर्किल की बात कर रहे हैं तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, pi r square divided by two, ठीक है। तो कह रहे हैं जिसका डायमीटर कितना है, फोर्टीन है, तो ये डायमीटर जो है आपको गिवन है फोर्टीन सेंटीमीटर, तो रेडियस क्या हो जाएगी, इसका जस्ट आधा, तो सेवन सेंटीमीटर हो जाएगी। तो अगर seven centimetre is the radius, तो क्या आप इस फॉर्मूले पे लगा के सेमी सर्किल का एरिया नहीं निकालोगे? बिल्कुल निकालोगे। तो area of semicircle, area of semicircle मतलब अर्धवृत्त का क्षेत्रफल इज इक्वल टू हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, तो आर की वैल्यू कितनी है सेवन, तो सेवन का स्क्वायर कर दो, डिवाइडेड बाई टू कर दो। इसको जब सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा स्टूडेंट्स three point one four, three point one four multiplied by seven multiplied by seven divided by two, ये हो जाएगा seventy six, seventy six point nine three. तो ये आ जाएगा आपका बी आंसर, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है। देखो क्या नहीं समझ में आया इसमें ये बता दो भाई। एरिया, इसका एरिया होता है pi r square, semicircle का एरिया होता है pi r square by two, तो एरिया ऑफ सेमी सर्किल अगर निकालना है तो आर की वैल्यू पता होनी चाहिए, तो आर की वैल्यू डायमीटर की आधी होती है, तो डायमीटर का आधा कर लोगे तो चौदह का आधा हो जाएगा सात, तो सात का स्क्वायर करो और आंसर पाओ, ठीक है। चलो what is the diameter of the circle, यहाँ पे डायमीटर डी पूछा जा रहा है और आपको दिया क्या है, area of the circle, circle का एरिया दिया है, सर्किल एरिया आपको गिवन है कितना, seven zero six point five centimetre square. तो सर्किल का एरिया होता क्या है, पाई आर स्क्वायर, या फिर सर्किल का एरिया क्या होता है, pi d square by four, ये भी तो होता है, बराबर हो जाएगा seven zero six point five. तो इससे जब आप सॉल्व करोगे तो यहाँ से आपको डी निकालना है तो डी की वैल्यू हो जाएगी, डी स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी। पहले पहले डी स्क्वायर बताओ, पहले डी स्क्वायर बताओ, तो ये हो जाएगा seven zero six point five multiplied by four divided by pi. तो जो भी आंसर आएगा वही आपका हो जाएगा डी स्क्वायर। तो चलो देखते हैं, जी seven zero six point five multiplied by four, ठीक है, multiply multiplied by four divided by three point one four, ठीक है, तो ये हो जाएगा नौ सौ। ध्यान से देखो इधर इसमें क्या आया, डी स्क्वायर ये था, डी स्क्वायर बराबर हो जाएगा नौ सौ, तो डी की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी, ये हो जाएगा तीस, ठीक है, अंडर रूट निकालोगे ना तीस सेंटीमीटर, तो भाई आपका सी आंसर बिल्कुल करेक्ट हो गया, तो 102 का सी आंसर। चलो 103 देखते हैं भाई, 103 क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं ना आप लोगों को, ठीक है, इसका सोल्यूशन समझ में आ रहा है ना स्टूडेंट्स? आपको नहीं आ रहा है तो आप एक बार फिर से रिकॉल करिए, मैं इसलिए फास्ट बोल रहा हूँ बिकॉज क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बार बार वैसे ही हैं, सिमिलर टाइप से हैं, रिपीट हो रहे हैं, तो इस वजह से हम लोग इसको एक ही टाइप से सॉल्व करने का बार बार मेथड ना वो करते हुए आपको मैं इसको एक ही बार में जल्दी से फटाफट बता के और उसके बाद फिर इसका शॉर्ट जल्दी जल्दी। चलिए तो देखते हैं अपना next question, question number 103। इसमें लिखा है what is the diameter of the circle, what is the diameter of the circle, ठीक है, what is the diameter of the circle if the circumference is इतना, ठीक है भाई, ये तो आसान सा क्वेश्चन है। चलो आओ, सर्कमफ्रेंस इसका है जो कि परिमाप है, जो कि होता है टू पाई आर. सर्किल का परिमाप आपसे पूछा गया है, वो डायमीटर पूछा गया है डी, ठीक है, डी निकल जाएगा बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। Two pi r is equals to होता है थ्री वन पॉइंट फोर, इतना ये गिवन है, क्यों सर्कमफ्रेंस आपको गिवन है थर्टी वन पॉइंट फोर, इससे आर निकाल लो पहले, तो हो जाएगा टू इंटू इसको पाई को लिख दो three point one four multiplied by r is equals to three one point four, तो इसको जरा आर निकालो तो यहाँ से आर हो जाएगा student three one four divided by three point one four into two. तो देखो जब इसको आप कट करोगे तो ये टेन टाइम्स हो जाएगा, ठीक है, तो आर की वैल्यू आ जाएगी ten divided by two that is equals to five centimetre, ठीक है, तो ये आपका ए आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, तो 103 का जो आपका हो जाएगा ए आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन नहीं, आपको डायमीटर निकालना था तो डी की वैल्यू हो जाएगी टू टाइम्स ऑफ आर, तो ये हो जाएगा five into two that is equals to ten centimetre. बिल्कुल गलत बोल दिया इसको मैंने, डायमीटर निकालना था ना, ये बी आंसर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है, बी आंसर डायमीटर आपको निकालना था स्टूडेंट, डायमीटर निकालना था, ठीक है। चलो 103 हो गया। 104 देखते हैं फटाफट, फटाफट 104 देखते हैं भाई। 104 क्वेश्चन नंबर, इसमें आपका लैमिना का आपको एरिया फाइंड आउट करने के लिए बोला गया है, एरिया ऑफ लैमिना, लैमिना ये है आपका, ये पूरा ये ये निकाला जा रहा है, ठीक है। अभी देखो इसमें काटा गया है, ये कुछ कुछ पोर्शन इसका काटा गया है, जो काटा गया है वही बता रहा हूँ आपको, ये ये जो क्वाड्रेंट है सर्किल का जो ये क्वाड्रेंट है, ये आपका काट के इसमें से निकाल दिया गया है, जिसका रेडियस कितना है 18 है, ठीक है, 18 इज द रेडियस, मतलब ये अगर 18 है तो बचा हुआ ये भी 18 है, ठीक है। फिलहाल के लिए अगर मैं आपसे बोलूं तो आप ये क्या था, एक तरीके का ये rectangle था जिससे वन फोर्थ, जिससे हमारा one fourth of the quadrant को निकाला गया है, ठीक है, क्वाड्रेंट निकाला गया है। तो अगर इसका आप देखो तो ये हो जाएगा 36 और जो लंबाई है वो हो जाएगा 48। तो ये आपका पता चल गया एरिया। तो अगर आप एरिया निकालना चाहो तो ओवरऑल हो जाएगा 36 मल्टीप्लाइड बाई 48, मतलब आयत का टोटल एरिया माइनस जितना आपका ये निकल गया। तो कितना निकला है, वन बाई फोर ऑफ, मतलब एक चौथाई किसका, सर्किल का। तो सर्किल का कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एरिया होता है, तो हो जाएगा पाई का मतलब हुआ ट्वेंटी टू बाई सेवन। देखना ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूँ, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, पाई आर स्क्वायर ये मतलब ये क्या है, सर्किल का area divided by one by four, क्योंकि एक चौथाई है उसका, एक चौथाई निकाला गया है, ठीक है, इसका एक चौथाई। तो इसको सॉल्व करो, तो इसको जो सॉल्व करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा thirty six multiplied by forty eight, तो ये हो जाएगा, ये तो इधर अभी अभी आ गया one seven two eight minus, अंदर सॉल्व करते हैं तो हो जाएगा three point one four multiplied by eighteen multiplied by eighteen divided by four, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा two five four point three four, ठीक, इसको माइनस करोगे आप किससे, वन सेवन टू एट से, तो ठीक है, तो ये आपका आंसर सीधे सीधे आ जाएगा student one four seven three point six six. तो देखते हैं किसके नियरेस्ट है ये, one four seven three point six six, मतलब आंसर नंबर बी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट है। समझ गए क्या कर रहे हैं, पूरे आयत के एरिया से हमने इतना पूरा पोर्शन कट करके निकाला है, तो इसको आप माइनस कर दो, बस हो गया, ठीक है। Question number 105, question number 105 देखते हैं। इसमें से देखो क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है कि भाई आप इसका लैमिना का, जो इसका लैमिना है उसका आप एरिया निकालो। तो देखो कितना portion, what is the area of irregular lamina. Irregular lamina क्या है, पहले आप समझो, हमें यहाँ पे दो एरिया है, एक ये पूरा एरिया है जिसमें से ये कट करके निकाला गया है, तो जो बचा हुआ है, ये एरिया जो बचा हुआ है वही हम लोगों को पता करना है, ठीक है। तो जो रिमेनिंग एरिया है वो स्टूडेंट्स कैसे निकालोगे, तो वो हो जाएगा आपका ए बी सी डी, जो आपका आयत है उससे कितना माइनस कर दो, इस सर्किल का एरिया आप माइनस कर दो, तो आपको टोटल लैमिना का एरिया पता चल जाएगा। तो लैमिना का जो एरिया है, लैमिना का जो एरिया है वो आपको पता चल जाएगा। तो वर्क का कितना हो जाएगा, तो देखो इसमें तो इन्होंने खुद ही दे दिया है फिफ्टी सेंटीमीटर इंटू ट्वेल्व का जो स्क्वायर है ये, ठीक है, तो, तो इसका टोटल एरिया हो जाएगा पचास गुणे बारह, तो ये हो जाएगा आयत का माइनस सर्किल आठ सेंटीमीटर की त्रिज्या है इसमें, आठ सेंटीमीटर की तो pi r square, r means आठ का स्क्वायर। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो लैमिना का आएगा। चलो देख लेते हैं भाई कैसे। तो 50 into twelve that is six hundred, ठीक है, six hundred minus minus three point one four means pi into eight into eight, तो ये हो जाएगा two hundred, nearly two hundred point nine six. तो जब आप इसको 600 से माइनस करोगे स्टूडेंट्स, ये हो जाएगा three ninety nine, three ninety nine. ये डायमीटर है क्या इसका मतलब? ये डायमीटर है, तो अगर ये डायमीटर है तो मैं फोर इंटू फोर कर रहा हूँ क्योंकि आंसर नहीं आ रहा है इससे। इससे आंसर तो आ जाएगा थ्री नाइन्टी नाइन, लेकिन थ्री नाइन्टी नाइन कोई आंसर दिया नहीं है। Three ninety nine point zero four आ रहा है जो कि आंसर है नहीं। तो क्या करते हैं, मुझे लगता है ये डायमीटर है गिवन है, तो इसको रेडियस बना के करते हैं। तो अगर आप इसको रेडियस बनाओगे स्टूडेंट्स, तो रेडियस के लिए देखो क्या हो जाएगा, यहाँ एट ना होके यहाँ क्या हो जाएगा फोर, ठीक है। तो फोर का स्क्वायर करोगे तो फोर का स्क्वायर करोगे तो ये नाइन्टी सिक्स नहीं आएगा, चलो सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है ना, सिक्सटीन आ जाएगा। ये पूरा कट करो, सिक्स सिक्स हंड्रेड माइनस, इसको जब नीचे सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा six hundred minus pi, pi के मतलब हुआ one point three one three point one four multiplied by sixteen, जो हो जाएगा पचास, पचास दशमलव टू फोर। तो ये माइनस छः सौ करो, छः सौ से माइनस करोगे तो हो जाएगा four sorry five four nine point seven six centimetre square, ठीक है। तो देखो इसमें आंसर भी इस तरीके से मैच कर रहा है। ध्यान से समझ लो, ध्यान से समझ लो इसमें क्या मैंने कुछ चेंजिंग कर दिया वो आप देखो, पहले पहले ध्यान से देख लो। यहाँ पे ये rectangle के एरिया तो समझ रहे हो, सर्किल के एरिया, लेकिन सर्किल में ये जो एट सेंटीमीटर दिया है ये ये डायमीटर है दिया है स्टूडेंट्स, और जबकि हम यहाँ पे हमें क्या पुट करना होगा, रेडियस पुट करना होगा ना, पाई आर स्क्वायर हम निकाल रहे हैं, पाई आर स्क्वायर कर रहे हैं, तो आर की वैल्यू हो जाएगी फोर सेंटीमीटर, तो इसलिए फोर यहाँ पुट करते हुए करेंगे, ठीक है। तो फोर पुट करते हुए करेंगे तो ये पूरा कट हो जाएगा। इस सीधे सीधे मैंने यहाँ लिख दिया, ये तो वही है, सेम है क्योंकि ये क्वेश्चन में ये गिवन था आपको, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड ये लिख दिया एज इट इज़, और जब इसको सॉल्व किया तो ये आ गया आपका फिफ्टी पॉइंट इतना, that is answer equals to this one, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, एक सौ छः, क्वेश्चन नंबर एक सौ छः देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, what is the area of lamina. चलो ये होमवर्क दे रहा हूँ मैं आपके लिए, सेम वैसे ही है। इसमें देखो किस तरीके से मैं एक बार समझा दे रहा हूँ आपको, देखो ध्यान से समझो। इसमें एक ये triangle दिया है, ठीक है ना, उसको इस एरिया से जोड़ दो, rectangle प्लस triangle, तो मतलब टोटल आपका triangle का एरिया प्लस rectangle का एरिया, इसको दोनों को जोड़ोगे तो आपका टोटल एरिया पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क हो गया। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन है वन जीरो सेवन। इसमें आपसे पूछा गया what is the area of irregular surface. Irregular surface क्या है भाई? अगर ये कटिंग नहीं होती, ये इतना पूरा इतना पूरा पोर्शन ये कट नहीं किया गया होता, इतना पूरा पोर्शन ये कट नहीं किया गया होता तो ये पूरा सर्किल था, नहीं सर्किल से इतना एरिया कट कर दिया गया, तो कितना कट किया गया है वही आपको निकालना है। तो देखो इसका जो रेडियस है वो हंड्रेड सेंटीमीटर है, तो अगर देखा जाए तो सर्किल का टोटल एरिया कितना है, अगर आप इरेगुलर है ना, इरेगुलर सरफेस का एरिया निकालना चाहते हो, ठीक है, तो ये एरिया हो जाएगा सर्किल का एरिया माइनस ऑफ ये पूरा पोर्शन जो कि आपने काट के निकाला है 45 डिग्री एंगल के लिए, 45 डिग्री एंगल के लिए। तो ये सर्किल का एरिया पहले निकालोगे तो क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर माइनस इस सेक्टर के एरिया निकालोगे तो हो जाएगा पाई आर स्क्वायर और theta angle divided by 360 sector के एरिया, ठीक है, ये सेक्टर ही तो है, उतना कट करके निकल गया, तो पाई आर स्क्वायर ले लो कॉमन और ये हो जाएगा 1 minus of theta divided by 360, ये हो जाएगा, तो हो जाएगा pi r square 360 degree minus of theta, theta की वैल्यू कितनी, 45, sorry students, 45 divided by 360। इसको सॉल्व करते हैं और अपना आंसर आएगा, देखो तो ये हो जाएगा 360 माइनस 45 डिवाइडेड बाई 360, तो इसका जो आंसर आएगा वो हो जाएगा 22/7। आर, आर की वैल्यू इसमें दिया है 100, तो 100 का स्क्वायर कर दो और ये जो अंदर मैंने सॉल्व किया वो आ जाएगा 0.875। तो ज़रा इसको और एक बार सॉल्व करेंगे तो देखते हैं कितना आता है, multiplied by 3.14 into hundred into hundred, तो ये आंसर आ जाएगा आपका 27475। 27475 is the correct answer, means A answer is the correct answer, ठीक है। चलो तो ये भी क्वेश्चन आपका आ गया। चलो एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 108, क्वेश्चन नंबर 108। तो इसमें what is the area of shaded portion. अब शेडेड पोर्शन क्या है, एक तरीके की ये दो, दो सर्कल्स बनी हुई हैं, एक ये बड़ी वाली, उसके अंदर एक छोटा वाला। तो बड़े वाला जो सर्किल है उससे छोटे वाले सर्किल का अगर हम एरिया हटा दें तो क्या अपना जिसमें मैंने शेडेड कर दिया, ये जिसमें मैंने शेडेड कर दिया, क्या ये एरिया निकल जाएगा? बिल्कुल। तो बड़े वाले सर्किल का रेडियस अगर हमें पता चल जाए और छोटे वाले का पता चल जाए तो आसानी से हम निकाल ले जाएँगे। तो बड़े वाले का देखो कैपिटल डी की इसमें वैल्यू इन्होंने दे रखी है, मतलब इन्होंने कहा है कि भाई ओ डी, वेट, ये ओ है और ये ये है, ठीक है। तो ओ डी, ओ डी जो दिया है वो है 38, तो बड़े वाले का है 38 और छोटे वाले का है स्टूडेंट्स 32 सेंटीमीटर, ठीक है। तो चलो अब अगर मैं एरिया जानना चाहूँ तो एरिया हो जाएगा पाई कैपिटल डी का स्क्वायर बाई फोर बड़े वाले का माइनस पाई स्मॉल डी का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा पाई बाई फोर, यहाँ माइनस कर लेंगे capital D square minus small D square, इसको सॉल्व करो और आंसर पा जाओ। समझ रहे हो क्या किया मैंने, ठीक है। बड़े वाले एरिया, बड़े वाले सर्किल से छोटे वाले सर्किल का एरिया घटा दिया तो आपको शेडेड एरिया पता चल जाएगा। तो पाई की वैल्यू हो जाएगी बाईस बटे सात मल्टीप्लाइड बाई फोर नीचे ऑलरेडी था ही पहले से। D square means capital D के स्क्वायर मीन्स अड़तीस का स्क्वायर माइनस थर्टी टू का स्क्वायर, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करोगे स्टूडेंट्स तो देखो क्या आने वाला है वो मैं आपको बताता हूँ। तो हो जाएगा थ्री पॉइंट वन फोर, एक मिनट, थर्टी एट का स्क्वायर माइनस थर्टी टू का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका चार सौ बीस, चार सौ बीस गुणे बाईस भागे सात भागे चार, तो तीन सौ तीस आ जाएगा। तो ये हो जाएगा, आंसर नहीं मैच कर रहा है इसमें, चलो कोई नहीं, तीन सौ तीस का लमसम कौन सा है ये वो देखते हैं, तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तीन सौ तीस के आसपास कौन सा है, बी आंसर सही है, तो B is the correct answer. वो इसलिए है क्योंकि हम लोगों ने बाईस बटे सात यूज़ किया, जबकि ये लोग थ्री पॉइंट वन फोर यूज़ कर रहे थे, इस वजह से थोड़ा सा माइन्यूट अंतर आएगा, तो ये तीन सौ तीस इज द करेक्ट आंसर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से आपको three three zero centimetre square is the area of this shaded portion, ठीक है। चलो आओ आगे देखते हैं। ये है आपके लिए एक क्वेश्चन, ठीक है स्टूडेंट्स। देखो इसमें, इसमें आपको ये बताया गया है कि what is the area of shaded portion, मतलब इसमें पूछा जा रहा है what is the area of shaded portion. तो शेडेड पोर्शन कौन सा है पहले तो वो मैं आपको दिखा दूं। शेडेड पोर्शन मीन्स इसकी बात कर रहे हैं, इसका एरिया निकाल रहे हैं। तो देखो ये क्या है, एक तरीके का ये स्क्वायर था शायद, स्क्वायर से ये एरिया घटाया गया है, ठीक है। तो स्क्वायर का एरिया आप जो भी होगा फाइंड आउट करना, माइनस इस लैमिना, इस वाले सेक्टर का एरिया पूरा माइनस कर दो। स्क्वायर है तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड ये स्क्वायर का एरिया हो गया माइनस, और ये कितना लिखा है, ट्वेंटी लिखा है, कितना है ये, नहीं एक मिनट एक मिनट एक मिनट सॉरी, ये इतना हंड्रेड है, ये ट्वेंटी है, मतलब थ्री हंड्रेड है ये। तो three hundred into three hundred कैसे पता चला, ध्यान से दिखाता हूँ आप लोगों को भी मैं। देखो ध्यान से देखो, ये जो पूरा पोर्शन है स्टूडेंट्स, ये जो पोर्शन है यहाँ से लेके यहाँ तक ये टू हंड्रेड है, ये लिखा हुआ है, ठीक, और यहाँ से लेके यहाँ तक हंड्रेड है, तो ये टोटल मिला के थ्री हंड्रेड हो गया। और सिमिलर ये भी थ्री हंड्रेड ये भी है, तो थ्री हंड्रेड इंटू थ्री हंड्रेड, तो ये टोटल स्क्वायर का एरिया हो गया, ठीक है, टोटल स्क्वायर का हो गया, और माइनस लैमिना का, तो लैमिना का हो जाएगा pi r square divided by four, ठीक है। तो पाई आर स्क्वायर डिवाइडेड, तो इसको पहले करो तो नाइन इतना हो गया, पाई के बाईस बटे सात इंटू फोर नीचे लिखा ही है, डी आर आर है ना, pi r square divided by four, तो आर आर ये हो जाएगा two hundred into two hundred, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। ये आप जब सॉल्व करोगे स्टूडेंट्स तो इसका आंसर आ जाएगा आपका, आंसर डी आ जाएगा, ठीक है। तो answer number D is the correct answer, ठीक, याद रखना। चलो एक लास्ट क्वेश्चन आपके लिए है, what is the area of shaded portion. Again ये शेडेड पोर्शन वाला वो है जिसमें से आपको rectangle से, rectangle से।
rectangle से आपको सेमी सर्किल का एरिया क्या करना है, माइनस करना है। तो जो भी आएगा वो होगा आपका आंसर, लेकिन ये मैं नहीं बताऊंगा, ये है आपके लिए होमवर्क, ठीक है। एक क्वेश्चन ऑफ होमवर्क करना, जब आप इसको करना तो इसको कमेंट सेक्शन में मेरे लिए जरूर इसको पुट करना कि सर इसका आंसर ये आया है, ठीक है। इसका आंसर मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, इसका आंसर आप खुद बताएंगे मुझे। तो होमवर्क है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 111, ठीक है। इसी के साथ आपका जो ये एरिया से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे वो मैंने सॉल्व करा दिए स्टूडेंट्स। अब आपको मैं बता दूं कि एरिया, जितने भी एरिया से रिलेटेड क्वेश्चन थे, जैसे सर्किल का था, rectangle का था, triangle का था, ये सारे एरिया आपको कवर हो चुके हैं। इतने क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इससे बाहर आपका आएगा ही नहीं, एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। फिर भी अगर आता है तो ये लगभग सिमिलर रहेंगे। पहले तो आप इन सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, इनको कर ले जाएंगे तो आपके क्वेश्चन में डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं इस तरीके के क्वेश्चन मैच करते हुए मिलेंगे, वो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में एक नए सेशन के साथ, जिसमें मैं कुछ थ्योरी क्लास लूंगा। जो भी टॉपिक हम लोग स्टार्ट करेंगे आगे उसके साथ हम लोग शुरू करेंगे। तब तक आप लोग इसकी प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।